प्रश्न 1. इफ्वन टोपी शुकला की कहानी का महत्वपूर्ण हिस्सा किस तरह से है? उत्तर इफ्वन टोपी शुकला कहानी का महत्वपूर्ण हिस्सा है, क्यूंकि टोपी शुकला की पहली दोस्ती इफ्वन के साथ ही हुई थी. इफ़ण के बिना टोपी शुकला का जीवन अधूरा है इफ़ण के बिना टोपी की कहानी को समझा नहीं जा सकता दोनों अलग-अलग मजहब के होते हुए भी एक दूसरे से अटूट रूप से जुड़े हुए है प्रश्न दो इफ़ण की दादी अपने पीहर क्यों जाना चाहती थी? उत्तर इफ़ण की दादी पीहर इसलिए जाना चाहती थी क्योंकि वे जमीनदार परिवार की बेटी थी उनके पीहर में घी, दूद्व दही की भरमार थी उन्होंने शादी से पहले पीहर में खूब दूद दही खाया था बाद में वे लखनव के मौलवी से ब्याही गई थी जहां उन्हें अपनी मौलवी पती के नियंतरन में रहना पड़ता था पीहर जाने पर वे स्वतंत्र अनुभव करती थी और लपर शपर जी भर कर दूद दही खाती थी इसी कारण उनका मन हर समय पीहर जाने को तरस्ता था प्रश्न तीन इफ्फन की दादी अपने बेटे की शादी में गाने बजाने की इच्छा पूरी इसलिए नहीं कर पाई क्यूंकि दादी का विवाह एक मौलवी परिवार में हुआ था और मौलवियों में शादी विवाह के समय जश्न मनाने या गाने बजाने का रिवाज नहीं था प्रश्न चार अम्मी शब्द पर टोपी के घरवालों की क्या प्रतिक्रिया हुई? उत्तर टोपी शुकला के घरवाले आधुनिक होने के साथ साथ कट्र हिंदू भी थे अम्मी शब्द मुसल्मानों के घर में इस्तेमाल होता है किन्तु जब टोपी शुकला के मुख से अम्मी शब्द सुना गया तब घरवालों के होश उड़ गये उनकी परंपराओं की दिवार डोलने लगी, उनका धर्म संकट में पढ़ गया, सभी की आँखे टोपी के चेहरे पर जम गई की उनकी संस्कृती के विप्रीत यह शब्द घर में कैसे आ गया जब टोपी ने बताया कि यह उसने अपने दोस्त इफ्वन के घर से सीखा है तो उसकी मा वा दादी ने उसकी खूब जम कर पिटाई की प्रश्न पांच, 10 अक्तूबर सन पेंटालिस का दिन टोपी के जीवन में क्या महत्व रखता है? उत्तर 10 अक्तूबर सन पेंटालिस का वैसे तो कोई भी महत्व नहीं है लेकिन यह दिन टोपी के जीवन में विशेश स्थान रखता है क्योंकि इसी तारीक को इफ्वन के पिता को तबादला मुरादा बाद हो गया था यह तबादला इफ्वन की दादी के देहांत के थोड़े दिनों बाद ही हुआ था अब टोपी बिलकुल अकेला हो गया था क्योंकि इफ्वन के पिता की जगह आने वाले नए कलेक्टर के तीनों बेटों में से किसी ने भी उससे दोस्ती नहीं की थी प्रशन 6 टोपी ने इफ्वन से दादी बदलने की बात क्यूं कही उततर टोपी की दादी का स्वभाव अच्छा न था वो हमेशा टोपी को डौती फटकारती थी वो कभी भी उससे प्यार से बात न करती थी टोपी की दादी परंपराओं से बंधे होने के कारण कटर हिंदू थी वे टोपी को इफ़न के घर जाने से रोकती थी दूसरी ओर इफ़न की दादी बहुत नर्म स्वभाव की थी जो बच्चों पर क्रोध करना नहीं जानती थी इसी स्नेय के कारण टोपी इफ़न से अपनी दादी बदलने की बात करता है उनकी बोली भी टोपी को अच्छी लगती थी प्रश्न साथ, पूरे घर में इफ़न को अपनी दादी से ही विशेश स्नेय क्यों था? उत्तर पूरे घर में इफ्वन को अपनी दादी से ही विशेश स्नेह था प्यार तो उसे अपने अब्बू, आम्मी, अपनी बाजी तथा छोटी बहन से भी था पर ये सभी उसे कभी कभार तो डांट ही देते थे दादी ने उसका दिल कभी नहीं दुखाया वो रात को उसे तरह तरह की कहानिया भी सुनाया करती थी इसलिए वो अपनी दादी से बहुत प्यार करता था प्रशना आठ इफ्वन की दादी के देहांत के बाद टोपी को उसका घर खाली सा क्यूं लगा? उत्तर इफ्वन की दादी स्नेह मै थी वो टोपी को बहुत दुलार करती थी टोपी को भी स्नेह व अपनत्व की जरूरत थी टोपी जब भी इफ्वन के घर जाता था वो अधिकतर उसकी दादी के पास बैठने की कोशिश करता था क्यूंकि उस घर में वही उसे सबसे अच्छी लगती थी दादी के देहांत के बाद टोपी के लिए वहां कोई न था टोपी को वो घर खाली लगने लगा क्यूंकि इफ्वन के घर का केवल एक आकर्शन था जो टोपी के लिए खतम हो चुका था इसी कारण टोपी को इफवन की दादी का देहांत के बाद उसका घर खाली-खाली सा लगने लगा प्रश्न 9 टोपी और इफवन की दादी अलग-अलग मजहब और जाती के थे पर एक अंजान अटूट रिष्टे से बंधे थे इस कथन के आलोक में अपने विचार लिखिए उत्तर बच्चा कोमल तथा निश्कपट स्वभाव का होता है उसके लिए मजहब और जाती का कोई महत्व नहीं होता वो तो इन सब बातों से अंजान होता है उसे जहां भी प्यार और ममता मिलती है उसी और बरबर से आकर्शित हो जाता है इसलिए तो इफ़न की दादी का सनेह और ममता टोपी को मजहब और जाती की दिवारों के पार अपनी और खीच लेती है और दोनों अंजान होते हुए भी एक अटूट रिष्टे में बंध जाते हैं प्रश्न 11 इफ़न की दादी के मायके का घर कस्टोडियन में क्यूँ चला गया? उत्तर इफ़न की दादी पूर्वी राज्य की रहने वाली थी लेकिन वो विवाह के बाद लखनव आ गई थी विभाजन के समय उनके मायके के लोग भारत में अपना घर छोड़ कर कराची, पाकिस्तान चले गए थे इसलिए दादी का वो घर लावारिस बंग कर रह गया था इसी कारण से दादी के मायके वाले घर पर कस्टोडियन का कबज़ा हो गया प्रश्न 1 इफ़न के पूर्वजों का संक्षिप परिचे दीजिए उत्तर इफ़न के दादा पर दादा बहुत प्रसिध मौलवी थे वे काफिरों के देश में पैदा हुए और काफिरों के देश में मरे वे यह वसीयत करके मरे की लाश करबला ले जाई जाए उनकी आत्मा ने इस देश में एक सांस तक न ली उस खांदान में जो पहला हिंदुस्तानी बच्चा पैदा हुआ वो बढ़कर इफ़न का बाप हुआ इसके बाद इफ़न और अन्य सदस्यों के रूप में यह परिवार भारत को होकर रह गया प्रश्न 2 लखनव आकर भी इफ़न की दादी की एक विशिष्ट पहचान बनी हुई थी स्पाष्ट कीजिए उत्तर इफ़न की दादी लखनव के पूरब की रहने वाली थी वे जमीनदार की बेटी थी जो विवाह के बाद अपनी ससुराल लखनव आ गई वे यहां भी पूरबी बोलती थी वे हिंदू मुस्लिम संस्कृती के मेल जोल का जीता जागता नमूना थी वे रोजा नमाज की पाबन थी परंतु एक लौते बेटे को जब जेचत निकली तो उन्होंने प्रार्थना की माता मोरे बच्चे को माफ कर दियो वे सदा मायके की ही भाषा बोलती रही प्रश्न तीन मृत्यू के करीब आने पर इंफन की दादी को क्या-क्या याद आया? उत्तर मृत्यू के करीब आने पर इफन की दादी को अपना घर याद आया प्रश्न चार इफ़न की दादी टोपी को अपने ही परिवार के सदस्यों के उपहास से किस तरह बचाती? उत्तर टोपी जब एफ़न के घर जाता तो वो इफ़न की दादी के पास ही बैठने की कोशिश करता। वो इफ़न की अम्मी और उसकी बाजी के पास न जाता न बैठता। वे दोनों प्राय अह टोपी को उसकी बोली के लिए छेड़ती और हसती जब बात बढ़ने लगती तो दादी ही बीच बचाव करती और कहती कि तू उधर जाता ही क्यूं है इस तरह वे टोपी को अपने परिवार के सदस्यों द्वारा किये गए उभास से टोपी को बचाती थी प्रश्ण पांच टोपी के पिता को भी यह पसंद नहीं था कि टोपी इफफन से दोस्ती रखे पर उन्होंने इसका फायदा कैसे उठाया उत्तर टोपी के पिता और घर के अन्य सदस्यों को बिलकुल भी यह पसंद नहीं था कि टोपी किसी मुसल्मान के लड़के से दोस्ती करे या उसके घर आए जाए पर टोपी को जाती धर्म से क्या लेना देना था टोपी के पिता ने जैसे ही जाना की इफ़न के पिता कलेक्टर हैं तो उन्होंने अपने क्रोध को दबाया और तीसरे दिन ही दुकान के लिए कपड़े और चीनी का पर्मिट ले आए प्रश्न 6 टोपी एक दिन के लिए ही सही अपने बड़े भाय मुन्नी बाबू से क्यूं बड़ा होना चाहता था उत्तर इफ़न से दोस्ती करने के कारण जब टोपी की पिताई हो रही थी तभी उसके बड़े भाय मुन्नी बाबू ने दादी से शिकायत करते हुए कहा था क कि यह टोपी एक दिन रहीम कबाबची की दुकान पर कबाब खा रहा था तो टोपी को बहुत गुस्सा आया क्यूंकि वो कबाब को हाथ तक नहीं लगाता है कबाब तो स्वयम मुन्नी बाबू ने खाया था यह बात घर न बताने के लिए उसने एकनी रिश्वत दी थी इ प्रेम जाती और उम्र का बंधन नहीं मानता है स्पश्ट कीजिए उतर टोपी और इफफन की दादी में घनिष्ट प्रेम था टोपी कटर हिंदुवादी ब्रामन परिवार का था तो इफफन की दादी पक्की रोजा नमाज रखने वाली यह अभेद भी इन दोनों को एक दूसरे से प्रेम करने से न रोग सका एक और टोपी आठ साल का था तो इफफन की दादी 72 साल की थी इस पर दोनों ने एक दूसरे को अपना समझा और प्रेम के अटूट बंधन में बंधे इस से स्पश्ट होता है कि प्रेम जाती और उम्र का बंधन नहीं स्वीकारता है प्रशना आठ टोपी शुकला पाठ के आधार पर बताईए कि टोपी को किन किन से अपना पन मिला क्या आज के समय में भी ऐसा अपने पन की प्रापती संभव है उत्तर टोपी शुकला पाठ से पता चलता है कि टोपी को अपने मित्र इफफन उसकी दादी और घर की नौकर आनी सीता से अपना पन मिलता है। टोपी और इफ्वन सहपाथी हैं जो सम्वयस्क हैं और इतने निकट आ जाते हैं कि उन्हें अपना पन मिलने लगता है। इसी प्रकार इफ्वन की दादी और सीता ही इफ्वन के दुख को समझती हैं और अपनत्व पूर्ण व्यवहार करती हैं. हां, आज के समय में भी ऐसा अपने पन की प्राप्ती संभव है क्योंकि अपने पन की रहा में जाती, धर्म और उम्राडे नहीं आ सकते हैं. यह दो लोगों के सोच विचार और व्यवहार पर निर्भर करता है प्रश्न नौ केन बातों से पता चलता है कि टोपी को इफफन की दादी बहुत प्रिय थी उत्तर टोपी जब भी इफफन के घर जाता था तो उसकी दादी के पास ही बैठता था वो दादी की पूरभी को सुनकर खुश होता था दादी उसके दोख और उसकी भावनाओं को समझती थी इफफन की अम्मी और बाजी जब टोपी की हसी उडाती तो दादी बीच बचाव करके उससे अपने पास बुला लेती थी वे टोपी को कहानिया सुनाते हुए खुश रखती थी उनके मरने की खबर सुनकर टोपी उदास हो जाता है और रोता है इन बातों से पता चलता है कि टोपी को इफफन की दादी प्रिय थी